तो अब हम बात करने जा रहे हैं वॉर्म्स की। तो वॉर्म्स का मतलब तो आपको पता ही है, कीड़े जो भी रहते हैं। अब हम सॉफ्टवेयर की लैंग्वेज में उसकी बात कर लेते हैं, वॉर्म वायरस क्या होता है। तो पहले थ्योरी पढ़ लेते हैं थोड़ी सी, उसके बाद आगे कंटिन्यू करेंगे। तो a computer worm is a standalone computer program that replicate itself in order to spread to the other computers. तो वॉर्म वायरस जो रहता है ना, मतलब अगर वो एक यूज़र वन के कंप्यूटर में किसी ने डाल दिया या फिर आ गया तो वो अपने आप को स्प्रेड करता है, मतलब जहाँ जाए वहाँ पूरे कंप्यूटर सिस्टम को बर्बाद कर देता है। उसके बाद में पूरे सिस्टम की फ़ाइल डाटा जो भी हैकर को दे देता है। उसके बाद में एक जगह से एक सिस्टम से मान लो किसी नेटवर्क के अंदर अगर वॉर्म चले गया तो वो सबके सिस्टम कंप्यूटर में जा जाके अपने आप को स्प्रेड करेगा। ये बहुत खतरनाक वायरस रहता है। It's use a computer network to spread itself. जैसा कि अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि ये यूज़ करता है कंप्यूटर नेटवर्क्स को, मतलब एक नेटवर्क है जिससे हमें सब जगह पर कंप्यूटर सारे कनेक्ट हैं, तो अगर हमने हैकर ने नेटवर्क में ही वॉर्म इंस्टॉल कर दिया तो वो अपने आप को सब जगह स्प्रेड कर लेगा और पूरे कंप्यूटर को जितने भी कंप्यूटर नेटवर्क से अटैच है उन सबको अफेक्ट करेगा। Thank you.